हेलो, मैं Dr. Priti Agarwal, मैं Consultant Medical Oncologist हूँ Narayana Multispeciality Hospital Jaipur में। आज हम cervical cancer के बारे में बात करेंगे। Cervical cancer मतलब बच्चेदानी के मुंह का कैंसर। Cervical cancer हमारे देश में फीमेल्स में सेकेंड मोस्ट कॉमन कैंसर है। After breast cancer cervical cancer ही सबसे ज़्यादा कॉमन कैंसर है। Cervical cancer एक preventable यानी जिससे बचा जा सकता है और curable यानी ठीक होने वाली बीमारी है। ठीक होने वाला कैंसर्स में से एक कैंसर cervical cancer है। Cervical cancer के symptoms usually heavy vaginal bleeding, irregular vaginal bleeding या पोस्ट कोइटल वजाइनल ब्लीडिंग रहता है। कभी कभी infection, foul smelling vaginal discharge या वाइटिश कर्डिश vaginal discharge या फिर bloody vaginal discharge भी रह सकता है। Cervical cancer curable malignancy है। अगर आपको ऐसे कोई सिम्टम्स लगते हैं तो आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट को आप मिलिए, वो एक स्मॉल टेस्ट करते हैं, pap smear जिसे हम बोलते हैं, उसी से हम इसको डिटेक्ट कर सकते हैं और क्योर कर सकते हैं। Early stages of cervical cancer में यूजुअली surgery की जाती है और लेटर स्टेजेस में हम chemotherapy प्लस रेडियोथेरेपी करते हैं। इससे भी बीमारी को जड़ से ख़त्म किया जा सकता है। जब भी symptoms भी ना हो तो हम उसको स्क्रीनिंग के लिए बोलते हैं। तो हर फीमेल को 30 साल के बाद में हर 3 साल में अपना pap smear एग्जामिनेशन करना चाहिए, जिससे हम एसिम्टोमेटिक मतलब जब हमें बीमारी के कोई symptoms भी ना हो तब भी हम cervical cancer को बहुत अर्ली स्टेज में डिटेक्ट कर सकें, जिससे कि हमारा ट्रीटमेंट जल्दी स्टार्ट हो सके और इस बीमारी से quality of life maintain रहे और इस बीमारी से हम जल्दी से निजात पा सकें। तो हमें मिलकर आगे आना है ताकि हम स्क्रीनिंग कराएं, अपने एसिम्टोमेटिक डिजीज़ को डिटेक्ट करें और यदि symptoms हैं तो हम जल्दी से जल्दी इससे ट्रीटमेंट पाएं और शर्माएं ना। धन्यवाद।